बारिश की जान एकदम गर्मा गर्म और स्वादिष्ट। इस बारिश के मौसम में हम बनाएँगे एकदम न्यू और टेस्टी रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही मज़ेदार लगेगी। फ्रेंड्स, चलिए reciperoom में आपका स्वागत करते हैं और बनाना शुरू करते हैं। आलू और कॉर्न को हम ऐसे ही बॉयल कर लिए, अच्छे से छील के उसको ऐसे ही टुकड़ों में काट के एक सीटी लगा देंगे, बॉयल हो जाएगा। इसको ठंडा होने के बाद आलू को मीस लेंगे और कॉर्न को एक साइड में रख लेंगे। इधर दो चम्मच तेल डाल के और प्याज फ्राई करना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। एक बड़ा प्याज बारीक काटना है और अच्छे से उसको चलाना है। इसमें हल्दी डाल देनी है और स्वाद अनुसार नमक डाल देना है और गैस को कम ही रखना है फ्रेंड्स। और इसमें हम एक बड़ा टमाटर भी डाल देंगे, इससे भी टेस्ट अच्छा आएगा। अभी महँगा है, थोड़ा आप कम भी डालेंगे तो चलेगा। और इसमें लास्ट में हम लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। यदि हरी मिर्च है आपके पास तो वो डाल दीजिए। और इसमें जो कॉर्न हम बॉयल किए थे उसको मिक्सी में दरदरा पीस लिए हैं और इसको इसमें डाल दिए हैं। आप इस जब पीसेंगी ना तो पानी नहीं डालना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना। बहुत ही टेस्टी बनेगी फ्रेंड्स, एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करना। ये हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है और एक चम्मच भर के हम इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे। यदि अमचूर पाउडर आपके पास नहीं है तो नींबू है, नींबू डाल दीजिए। और बॉयल किया हुआ तीन आलू है उसको इसमें लास्ट में डाल देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे ऐसे ही चलाते जाएँगे। अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये जो है ना आलू जो बॉयल किया हुआ है ना इसमें सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और इसमें बाद में हम आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर भी डालेंगे। यदि ये नहीं है आपके पास तो स्किप कर सकती हैं आप। और ऐसे ही चलाते जाएँगे इसको। देखिए ये मसाला अब हमारा बहुत अच्छे से तैयार हो गया है फ्रेंड्स। अब इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ दिए थे, उसके बाद अब इसके मज़ेदार रेसिपी बनाएँगे। एक बड़ा लोई ले लेंगे और अच्छे से इसको ज़्यादा गीला भी नहीं गूंदना है आटा को और ज़्यादा टाइट भी नहीं गूंदना। जैसे आप आलू पराठा बनाती हैं ना, वैसे ही आपको आटा तैयार कर लेनी है। और ऐसे ही बेलते जाएँगे इसको, बेल लेंगे थोड़ा और बीच में हम देखिए ऐसे ही इसको फैला देना है आपको। आप चाहे तो इसको गोल में भी पराठे बना सकती हैं, जौन सा शेप में आप बना के खा सकती हैं। हम थोड़ा इसको पराठे के शेप में चकोर पराठा बनाते हैं ताकि देखने में भी अच्छा लगे। फ्रेंड्स, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, आप मेरे चैनल पे आए हैं तो फुल वॉच कीजिए, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए। और हाँ, प्लीज़ प्लीज़ हमारी मेहनत के लिए साथ में लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। बहुत मेहनत लगती है फ्रेंड्स वीडियो बनाने में, कभी-कभी तबीयत भी डाउन हो जाता है तब भी नहीं बना पाती तो बेटी को बताती हूँ, बेटा ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। कैमरा लगा के बनानी पड़ती है। एक एक चीज़ बहुत मेहनत से बनाते हैं फ्रेंड्स, इसीलिए जो भी देखते हैं प्लीज़ मेहनत का कदर कीजिए और देखते हैं तो फुल वॉच कीजिए। जब आपको टाइम मिले बाद में तो बाद में देख लीजिए, ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी देख लिए फिर बंद कर दिए। तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं। देखिए ऐसे ही करके हम बेल लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे उलट पुलट के सेक लेंगे। आप चाहे तो इसमें घी भी डाल सकती हैं, उससे भी हम इसमें खाने वाला तेल डालेंगे। चाहे तो आप इसमें घी डाल दीजिए, बटर भी डाल सकती हैं आप, बटर से भी अच्छा ही लगेगा। जिसको बटर ज़्यादा खाना पसंद है तो वो डाल सकती हैं। ऐसे ही करके हम सारे जितने भी बनाने हैं आपको फ्रेंड्स, आप बना सकती हैं। यदि आप चाहे, अभी सर्दी का भी मौसम चल रहा है, बच्चे को टिफ़िन में भी डालना चाहें लंच बॉक्स में, तो ऐसे बना के आप डाल सकती, बहुत ही जल्दी बन जाता है। इसका मसाला भी आप बना के रख लेंगी तो एक दिन दो दिन बाद ऐसे करके आप डाल सकती हैं, सॉस के साथ डाल दीजिए, बहुत ही पसंद से बच्चे खाएंगे फ्रेंड्स। एक बार आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। जब आप बना के खाएंगी ना, तब आप हमें कमेंट कीजिएगा कि कैसी लगी ये रेसिपी। मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई होगी तो ढेर सारा लाइक कर दीजिएगा। प्लीज़ आप लोग का सपोर्ट चाहिए। Thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अगली रेसिपी कौन सी बनाए फ्रेंड्स, आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।